गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं shamshir malik आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel MS academy of education में। आज हम बात करेंगे one word substitution की। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि SSC CGL हो, CHSL हो, MTS हो या फिर GD की भर्ती हो या फिर DSSSB की एग्ज़ाम हो, UP police हो या दिल्ली पुलिस हो, vocab एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है और vocab में one word substitution बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है सिनोनिम, एंटोनिम और फ्रेज की तरह। आज हम बात करेंगे one word substitution की और आने वाली वीडियोस में आपको सिनोनिम, एंटोनिम और ईडियम फ्रेज भी कराए जाएंगे, जो कि पिछले एग्जाम्स के repeated question, important vocab words आपको दिए जाएंगे ताकि आप किसी भी एग्ज़ाम को ईजिली क्लियर कर पाओ। तो आइए बात करते हैं one word substitution की। हालांकि हम वर्ड्स को याद करते हैं बट भूल जाते हैं, तो आज हम वर्ड्स को रटने पर नहीं समझने पर बल देंगे और इसकी ट्रिक को सीखेंगे कि किस ट्रिक से हम बहुत ईजीली वर्ड्स को लंबे समय तक याद रख सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे रूट वर्ड्स की। जी हाँ, रूट वर्ड्स। यदि किसी वर्ड के रूट वर्ड्स के अकॉर्डिंग हम उसको समझ जाएं तो उसके माध्यम से हम बहुत सारे वर्ड्स को क्रिएट कर सकते हैं, वर्ड टू वर्ड ईजिली समझ सकते हैं और आसानी से उनको लंबे समय तक याद भी रख सकते हैं। तो आइए बात करते हैं कुछ स्पेशल रूट्स की और उससे बने वर्ड्स की। सबसे पहले हम बात करेंगे रूट की और उसके बाद हंड्रेड्स ऑफ वर्ड्स हम क्रिएट करेंगे इन्हीं रूट वर्ड से one by one. For example miso. Miso means होता है hate. Miso means hate. It means sentence में जहां भी मिसो वर्ड यूज होगा आप समझ जाओगे कि वो हेट या हेटर, नफरत या नफरत करने वाले से संबंधित है। सेकंड है गैमी। गैमी संबंधित होगा मैरिज से। गायनी, गायनी संबंधित होगा वुमेन से। पैटर, पैटर संबंधित होगा फादर से। मैटर, मैटर संबंधित होगा मदर से। एनरी, एनरी मीन्स मैन, पुरुष वर्ग। एंथ्रोप जहां आएगा ह्यूमनकाइंड, मानव जाति। फिलो या फाइल भी इसके लिए होता है, उसको हम बाद में देखेंगे। फिलो लव के लिए यूज होता है। साइड, किलिंग ऑफ, किसी की हत्या। तो ये हमने कुछ रूट्स देखे। अब देखेंगे कि इन रूट्स से किस प्रकार से वर्ड्स बनते हैं। तो आइए कुछ वर्ड्स को पहले एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं और उसके बाद वर्ड्स इसमें हम क्रिएट करेंगे। मिसोगैमिस्ट, देखिए मिसो यूज हुआ है हेट से संबंधित, गैमी मैरिज से संबंधित है। It means hater of marriage. शादी विवाह से जो नफरत करता है उसे हम बोलते हैं मिसोगैमिस्ट। यदि हम बात करें सेकंड वर्ड की, सो मिसोजिनिस्ट, यहाँ इसको गायने नहीं पढ़ेंगे, इसकी प्रोनाउंसिएशन जिन है। So misogynist, misogynist means hater of women. ठीक वैसे ही अब हम मिसो को तो समझ ही चुके हैं, मिसो जहां भी आएगा it means कि नफरत की बात चल रही है, हेटर नफरत करने वाला।
पैटर जो वर्ड है वो फादर का रूट वर्ड है, मैटर मदर का रूट वर्ड है, एंड्री पुरुष का रूट वर्ड है, एंथ्रोप ह्यूमन काइंड का रूट वर्ड है। सो मिसो पैटर मीन्स फादर से नफरत करने वाला, मिसो मैटर मदर से नफरत करने वाला, मिसो एंड्रिस्ट पुरुष वर्ग से नफरत करने वाला, मिसेंथ्रोपिस्ट ह्यूमन काइंड से नफरत करने वाला। तो जिस प्रकार से हमने मिसो से ये वर्ड क्रिएट किए, अब देखिए यदि हम इसी रूट में फिलो को जोड़ दें तो इसकी मीनिंग लव में क्रिएट हो जाएगी। यदि सपोज करो मैंने लिखा होता फिलोजिनिस्ट, फिलोजिनिस्ट, फिलोजिनिस्ट। अभी हमने देखा फिलो किससे संबंधित है, लव से संबंधित है, और गायने किससे संबंधित है, महिला से। तो जिस प्रकार से मिसोजिनिस्ट एक वो व्यक्ति है जो कि विमेन से नफरत करता है, ठीक उसी प्रकार फिलोजिनिस्ट वह व्यक्ति है जो कि वुमेन से लव करता है। लव मीन्स यहाँ पर रिस्पेक्ट से संबंधित है। रिस्पेक्ट, एक ऐसा व्यक्ति जो कि महिलाओं के प्रति रिस्पेक्ट की भावना रखता है, उसको हम बोलते हैं फिलोजिनिस्ट। तो आइए अब बात करते हैं नेक्स्ट रूट वर्ड की। हमारा नेक्स्ट रूट वर्ड होगा साइड, और देखते हैं कि साइड से कैसे कैसे वर्ड्स बनते हैं। बहुत सारे वर्ड्स एग्जाम में इसमें रिपीट हुए हैं। तो आइए बात करते हैं साइड की। जैसा कि आप जानते हैं साइड एक रूट वर्ड है जिसकी मीनिंग होती है किलिंग ऑफ, मीन्स किसी की हत्या। और बहुत सारे रूट वर्ड्स हमने पहले भी देखे, जैसे कि पैटर फादर से संबंधित, मैटर माता से संबंधित। आइए देखते हैं कि किस प्रकार से रूट अप्लाई होता है। यहाँ हमने वर्ड लिए हैं साइड से। So cide means killing off, means की हत्या। जब भी किलिंग ऑफ आएगा it means कि हम किसी की हत्या की बात कर रहे हैं, कि हत्या। सो पैट्रीसाइड, ये पैटर से बना वर्ड है। Patricide means killing of father, पिता की हत्या। मैट्रीसाइड मीन्स मदर की हत्या। पेरिसाइड मीन्स पेरेंट्स की हत्या। फ्रेट्रीसाइड मीन्स ब्रदर की हत्या। सोरोरिसाइड मीन्स सिस्टर की हत्या। उक्सोरिसाइड मीन्स वाइफ की हत्या। मैरिटिसाइड मीन्स हस्बैंड की हत्या। सुसाइड मीन्स वन सेल्फ, स्वयं खुद की हत्या मीन्स आत्महत्या। इन्फेंटिसाइड मीन्स इन्फेंट किसी शिशु की हत्या मीन्स छोटे बच्चे की हत्या। रेजिसाइड मीन्स किंग, राजा की हत्या। फोर्टिसाइड मीन्स फोटस, भ्रूण, माँ के गर्भ में ही बच्चे की हत्या कर देना फोर्टिसाइड कहलाता है, भ्रूण हत्या। फिलिसाइड मीन्स चिल्ड्रन, बच्चों की हत्या। जीनोसाइड, जब किसी एक ही जाति के लोगों को मार दिया जाता है, जैसे कि हिटलर ने यहूदियों को बड़े पैमाने पर मारा था, उसे हम बोलते हैं जीनोसाइड। होमिसाइड, होमिसाइड मीन्स किसी इंसान, किसी व्यक्ति को मार देना, यहाँ पर किसी पर्टिकुलर जाति से कोई संबंध नहीं है। जर्मिसाइड मीन्स जर्म्स को मार देना।
कैनिसाइड मीन्स डॉग की हत्या। तो साइड मीन्स होता है किलिंग ऑफ, और इससे जुड़े वर्ड हम समझ चुके हैं। आशा करता हूं कि आप इन रूट वर्ड्स के थ्रू ये वर्ड समझ पा रहे हैं। तो देखते हैं कितने वर्ड समझे। तो साइड से हमें क्या याद रखना है, किलिंग ऑफ। अब अगर ये होगा पेट्रीसाइड, it means पिता की हत्या, मैट्रीसाइड मीन्स माता की हत्या, पेरिसाइड पेरेंट्स दोनों की हत्या, फ्रेट्रीसाइड ब्रदर की हत्या, सोरोरिसाइड सिस्टर की हत्या, उक्सोरिसाइड वाइफ की हत्या, मैरिटिसाइड हस्बैंड की हत्या, इन्फेंटिसाइड शिशु की हत्या, फोर्टिसाइड भ्रूण की हत्या। इस प्रकार से हम बहुत सारे वर्ड्स ऐसे ही बना सकते हैं। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट रूट वर्ड की। हमारा नेक्स्ट रूट वर्ड है phile, philo and philia. It means love और लवर। आइए एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। Bibliophile, biblio means book, phile means lover, means lover of books. A person who loves reading books, that is called bibliophile. And exactly the next one is neophile. Neo means new things and phile, it means lover of new things. Same Anglophile. Anglo is related to English, England means एक ऐसा व्यक्ति जो इंग्लैंड, इंग्लैंड के कल्चर, इंग्लिश लोगों को पसंद करता हो, उसे हम कहते हैं Anglophile. And next word theophile. Theo is related to God, that's why theophile means lover of God. And xeno means foreigner, so lover of foreigners means xenophile. Cinephile. Cinephile means a person who loves cinema, who loves watching movie. That's why lover of cinema is called cinephile. Logophile. Logo means words and logophile means lover of words. Means a person who loves to learn a lots of words, he is called logophile. एक ऐसा व्यक्ति जो नए नए वर्ड्स सीखना चाहता है, नए नए वर्ड सीखना उसको अच्छा लगता है, उसे हम बोलते हैं logophile. Hippophile. Hippo means horse, so lover of horse is called hippophile. Foodophile, food से रिलेटेड है foodo, so lover of food means foodophile. Astrophile means lover of stars, astro से ही बना है एस्ट्रोनॉट्स। अब हम बात करेंगे फोबिया की। फोबिया मीन्स फियर, डर। सो हाइड्रोफोबिया, फोबिया मीन्स डर, fear of, hydro means water, so hydrophobia means fear of water. से जो डर होता है उसे हम बोलते हैं हाइड्रोफोबिया।
आप इसे इस तरीके से याद रख सकते हैं कि hydrogen plus oxygen equal to water. So hydrophobia means fear of water. Second, acrophobia. Acro means height, ऊंचाई। हाइट से डर होता है उसे हम बोलते हैं acrophobia. Agoraphobia. Agoraphobia means public, भीड़ या पब्लिक प्लेस से डर होता है उसे बोला जाता है agoraphobia. Gyno, gyno related to women, so gynophobia means fear of women, महिलाओं से डर को गाइनोफोबिया बोलते हैं। Bibliophobia. Bibliophobia means fear of books. इससे पहले हमने पढ़ा था bibliophile, and bibliophile means one who loves books. So it is bibliophobia, it means fear of books. Xenophobia, xenophile हमने पढ़ा था। Xenophile means lover for foreigners, means one who likes foreigners, but here the word is phobia, and phobia means fear of, so xenophobia means fear of foreigners. And now cynophobia. Cynophobia means fear of dogs. Pyrophobia means आग से डर, fear of fire. Hippophobia, hippo भी हमने पहले पढ़ा था। Hippophile, hippophile means lover of horse, but now the word is hippophobia, and phobia means fear of, so hippophobia means fear of horse. Gamophobia, gamophobia means fear of marriage. Tachophobia, tachophobia means fear of speed, and necrophobia means fear of dead person or death.